तो गाइज आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ ather 450s। इसका प्राइस जो है एक्स शोरूम एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से स्टार्ट हो जाता है। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसके टॉप 5 points जिसको देखते हुए आप इस व्हीकल को कंसीडर कर सकते हो अपनी नेक्स्ट electric vehicle के लिए। अगर आपको एक बजट electric vehicle चाहिए तो बजट इलेक्ट्रिक के अंदर ज़्यादा ऑप्शंस मार्केट में अवेलेबल नहीं है, कुछ ही कंपनीज है और सबकी अगर बात करें एवरेज प्राइस एक लाख दस हज़ार रुपये के आसपास एक्स शोरूम रहता है। और अगर आप लोग अजमेर में रहते हो तो एथर का जो शोरूम है वो अजमेर में भी आ चुका है, सावित्री स्कूल के सामने। एड्रेस और नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप चेकआउट कर लेना। और इसकी टेस्ट राइड भी लेना चाहते हो तो वहाँ जाकर टेस्ट राइड भी ले सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं इसकी मोटर की, जो कि मुझे लगता है इस क्लास के अंदर या फिर कहें इस प्राइस सेगमेंट के अंदर जितने भी स्कूटर्स हैं उनमें सबसे टॉप क्लास है। रीज़न क्या है, इसके अंदर आपको मिलती है बेल्ट ड्राइव मोटर, जो कि पीएमएसएम मोटर है। और पीएमएसएम मोटर इस प्राइस पॉइंट के अंदर आपको कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है। और इसकी मोटर कुछ इस तरीके की दिखती है। अब इसकी जो पीक पावर है वो है 5400 वॉट की। और जो फील होता है ना जब इसको राइड करते हो तो फील काफ़ी अच्छा होने वाला है आपको जब आप राइड करोगे। तो एक बार टेस्ट राइड जरूर लेना अगर आप मन बना रहे हो एक नया electric vehicle लेने का। तो फिर सेकंड पॉइंट है, इसके अंदर जो आपको देखने को मिलता है इस प्राइस पॉइंट के अंदर, मतलब एक लाख नौ हज़ार रुपये के एक्स शोरूम प्राइस के अंदर आपको फ्रंट में और रियर में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं, एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं। जबकि आप इसी सेगमेंट के दूसरे व्हीकल जाते हो तो वहाँ पे आपको स्टील व्हील ही ऑफर किए जाते हैं, एलॉय व्हील नहीं किए जाते हैं। जैसे आप बैक साइड में आओ तो बैक साइड में आपको देखने को मिल जाता है कुछ एलॉय व्हील, सेम वही जो ather 450X के अंदर यूज़ कर रहे हैं, सारी चीज़ें सेम दी है। मोटर पावर थोड़ी सी कम करी है और एक जो स्मार्ट फंक्शन है वो हटाए हैं, एक टच डिस्प्ले हटाया है। तो टच वाला तो वैसे ही मुझे लगता है इतना ज़्यादा वर्थ इट नहीं है या फिर इतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं है। हाँ, अगर आपको स्मार्ट ही चाहिए, मतलब आपको एकदम थोड़ा सा दिखावे टाइप का चाहिए तो आप टच वाले पे जाओ, अदरवाइज ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो dual disc brake with alloy wheel आपको ऑफर किए जाते हैं सिर्फ एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। फिर आ जाता है थर्ड पॉइंट। तो थर्ड पॉइंट जो इसका है, इसका चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो काफ़ी बेहतर है दूसरे व्हीकल या फिर दूसरी किसी भी कंपनी का मुकाबले, क्योंकि स्मार्ट चार्जर कहें या फिर फास्ट चार्जर कहें, लगभग 2000 से ज़्यादा फास्ट चार्जर इंस्टॉल्ड है। और अगर वीडा के भी इनबिल्ड कर दो तो लगभग 2500 के आसपास के फास्ट चार्जर आपको ऑल ओवर इंडिया में ऑफर किए जाते हैं। और उससे चार्ज होने में कितना टाइम लगता है, मतलब एक मिनट के अंदर लगभग डेढ़ किलोमीटर चार्ज हो जाती है। तो जीरो टू एटी लगभग लगभग एक घंटे के अंदर ये चार्ज हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका फास्ट चार्जर ऑप्शन जो है वो यहाँ पे है, और यही इसका जो डिफ़ॉल्ट चार्जर साथ में आता है उसके साथ वाला चार्जर भी यहीं पे लगता है। तो जो डिफ़ॉल्ट चार्जर आने वाला है उससे आपको चार्ज होने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, मतलब लगभग साढ़े छः घंटे में जीरो टू एटी होगी और लगभग साढ़े आठ घंटे के अंदर जीरो टू हंड्रेड परसेंट होगी। फोर्थ पॉइंट है इसका, इसके अंदर जो आपको ट्रू रेंज दिखाई जाती है, मतलब जो आप ये बात करें बैटरी पैक की तो टू पॉइंट नाइन किलोमीटर का बैटरी पैक है। स्टार मतलब सर्टिफाइड रेंज जो है वो एक सौ दस किलोमीटर है। रियल वर्ल्ड जाके ये बोलते हैं कि यार रियल में रेंज आपको नब्बे मिल जाएगी स्मार्ट इको पे, लेकिन अगर आप इको मोड पे चलाते हो तो 85 मिल जाएगी। अगर इसका जो सेकंड मोड है राइड मोड उसके अंदर चलाते हो तो 75, 70 स्पोर्ट मोड पे मिल जाएगी।
और जो स्पीड भी है, जो पावर है, वो सच में अच्छी फील होती है। जो टॉप स्पीड जाती है नब्बे किलोमीटर आपको इसके नॉर्मल वेरिएंट में मिल जाती है। अगर आप इसका जो प्रो पैक है वो नहीं लोगे तो भी आपको ये अच्छी पावर देखने को मिल जाएगी। और बात कर रहे थे अपन रेंज की ना, तो ट्रू रेंज इसके अंदर जो डिस्प्ले पे दिखती है, अगर आप प्रो पैक लेते हो तो डिस्प्ले के ऊपर आपको रेंज दिखाई जाती है कि इतनी रेंज आपको मिलेगी इस मोड पे, और उससे सिर्फ पाँच सात किलोमीटर का फ़र्क पड़ेगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाकी क्या होता है, कई बार दूसरे स्कूटर्स में ऐसा देखा होगा ना आपने कि यार रेंज दिखाता तो काफ़ी ज़्यादा है, आप उसके भरोसे चले तो जाते हो, लेकिन रिटर्न आते टाइम आपको प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि जो अगर सौ बता रहा है तो सत्तर अस्सी तक चल पाती है। और वहीं साथ में आपको इसके अंदर ना देखो फिजिकल की का ऑप्शन मिलता है, जो कि सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट मुझे लगता है आज की डेट में है। अगर electric vehicle ले रहे हैं आप, कोई भी व्हीकल हो, अगर फिजिकल की होती है तो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है, कोई भी राइड कर सकता है। फिर आपके फैमिली में चाहे कोई एजेड व्यक्ति हो, कोई यंग हो, कोई गर्ल्स है, तो वो कोई भी चलाए तो उनको कोई दिक्कत नहीं आती है। नॉर्मल आपको की फीचर जो है वो ज़्यादा ईजी, ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। फिर आ जाता है आखिरी पॉइंट जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है सर्विस का। अभी सर्विस की बात करें तो एथर के अंदर सर्विस में इशूज़ आपको नहीं देखने को मिलते हैं, थोड़े बहुत इशूज़ देखने को मिल सकते हैं जहाँ पे काफ़ी सारी ज़्यादा गाड़ियाँ आ जाती है सर्विस में एक साथ, तो हो सकता है वहाँ पे डिले हो रहा हो। लेकिन काफ़ी सारी सिटीज़ ऐसी है या काफ़ी सारी जगह ऐसे हैं जहाँ पे सर्विस में इशूज़ नहीं आने वाले हैं। जैसे बात करें अजमेर की ही, तो यहाँ पर भी आपको सर्विस में इशूज़ नहीं आएगा, क्योंकि एथर में क्या है, डीलर के थ्रू सर्विस हो रही है, ये डीलरशिप के थ्रू ही व्हीकल को सेल कर रहे हैं। तो जब डीलरशिप के थ्रू व्हीकल सेल होता है तो सर्विस इशूज़ न के बराबर हो जाते हैं, क्योंकि डीलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है अपने कस्टमर्स को जल्दी जल्दी रिस्पॉन्स करे और जल्दी सर्विस करके दे। तो ये थे वो पाँच पॉइंट जिसको कंसिडर करके आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको ather 450s लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। मेरा तो मानना है यार, जिस प्राइस पॉइंट के अंदर आ रहा है एक लाख नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, अगर प्रो पैक लेते हो तो मतलब बारह तेरह हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लग जाएंगे, जिसमें आपको पाँच साल की वारंटी मिल जाएगी। तो इस प्रो पैक के साथ भी अगर लेना चाहते हो तो ऑन रोड कितना एक लाख बत्तीस हज़ार, एक लाख तैंतीस हज़ार रुपये के आसपास पड़ता है। हर सिटी हर स्टेट के हिसाब से अलग हो सकता है। मैं अजमेर की बात कर रहा हूँ या फिर राजस्थान की बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली ये पड़ता है। तो इस प्राइस पॉइंट के अंदर तो मुझे लगता है बेस्ट व्हीकल है आपके लिए अगर आप लेना चाहते हो अभी के टाइम में, क्योंकि इसके अंदर आपको देखो ड्यूल डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, एलॉय व्हील मिल जाते हैं, तो प्रीमियमनेस ऑब्वियसली बात है ज़्यादा इसके अंदर निकल के आ जाती है। तो अब आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना क्या आप ather 450s लेना पसंद करोगे या नहीं, या फिर कोई और electric vehicle के बारे में आप सोच रहे हो, क्योंकि मार्केट में और भी काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल है। तो अगर आप लेना चाहते हो तो इसकी भी टेस्ट राइड जरूर करना, जो अवेलेबल है उनकी भी टेस्ट राइड जरूर करना, और फिर डिसाइड करना आपको कौन सा लेना चाहिए।